अस्सलाम वालेकुम। आज हम entomology का सेकंड लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम लोग स्टडी करेंगे इंसेक्ट के स्केल्टन को। तो इसमें दो चीज़ें आ जाती हैं, Exo-skeleton और endoskeleton. हमारे पास ये टर्म है Exo-skeleton. इसमें हमारे पास टू वर्ड्स हैं, एक है एक्सो और एक है स्केल्टन। और यहाँ पे स्केल्टन को हम लोग एज लाइक कंसीडर कर सकते हैं जैसे स्ट्रक्चर। एक्सो का मतलब होता है आउटर, तो ये हमारे पास जो इंसेक्ट्स हैं उनका बाहर वाला स्ट्रक्चर जो है वो किस तरह का है या उनकी फंक्शनिंग क्या है। सेकेंड टर्म है हमारे पास endoskeleton. एंडो का मतलब होता है इनसाइड, अंदर की तरफ स्केल्टन स्ट्रक्चर, यानी कि इंसेक्ट का इनर स्ट्रक्चर जो है वो किस तरह का है, आज हम इस चीज़ को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट लेक्चर में हमने बहुत सी चीज़ें डिस्कस की थी, जैसे कि इंसेक्ट की पोजीशन जो है एनिमल किंगडम में वो क्या है। Endoskeleton, endoskeleton क्या होता है कि जैसे ह्यूमन के केस में बोन्स होती हैं वो ह्यूमन के इनर स्ट्रक्चर को सपोर्ट कर रही होती हैं। इसी तरह इंसेक्ट के केस में बॉडी के अंदर बोन्स तो होती नहीं है, तो फिर ये किस तरह सपोर्ट कर रहा होता है, ये सारा सिस्टम किस तरह वर्किंग कर रहा होता है कि ये जो हमारे पास Exo-skeleton होता है, यानी कि जो हमारे पास बॉडी वॉल होता है वही इन्वेट कर जाती है अंदर की तरफ। तो अब हम आज के लेक्चर को डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है हमारे पास इंसेक्ट्स बॉडी वॉल, जिसको हम लोग Exo-skeleton भी बोलते हैं और इंटेग्यूमेंट्स भी बोलते हैं। कोई भी एनिमल है उसकी बॉडी में जो ग्रोथ का प्रोसेस है वो थ्री टाइप्स ऑफ सेल से होता है, एंडोडर्मल, मेसोडर्मल या फिर एक्टोडर्मल। इंसेक्ट की जो बॉडी वॉल है वो एक्टोडर्मल ऑर्गन है। ये जो Exo-skeleton है इसके कुछ करेक्टर है कि ये बाहर से स्केल्टन को सपोर्ट कर रहा होता है, लेकिन इसका प्रोटेक्टिव फंक्शन भी है। प्रोटेक्टिव फंक्शन में इसके कुछ करेक्टर हैं और वो ये है कि Exo-skeleton बॉडी को फ्लेक्सिबल बनाता है, यानी कि उड़ने में ये हल्के होते हैं, आसानी से ये उड़ सकते हैं। ये ये बॉडी को फ्लेक्सिबल बनाता है, ये लाइट वेट होता है, इनसे इंसेक्ट का जो बॉडी वेट है वो हल्का रहता है और इनको उड़ने में कोई मसला नहीं होता, ये आसानी से उड़ सकते हैं। आ, और ये बहुत स्ट्रॉन्ग भी होता है। इंसेक्ट के बॉडी ऑर्गन्स के लिहाज से ये अपने आप को मॉडिफाई कर लेता है, यानी कि इंसेक्ट के हेड पे, थॉरेक्स पे, एब्डोमेन पे ये सारी चीज़ें सेम हो जाएंगी, वो बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में जाके ये मॉडिफाई हो जाते हैं। अब हम लोग स्लाइड्स को देख लेते हैं। Insect body wall is called as integument और exoskeleton. Body wall consist of three distinct layers, cuticle, epidermis और hypodermis and basement membrane.
जो भी हमारे पास इंसेक्ट है उसकी सबसे ऊपर वाली सबसे पहली लेयर जो है उसको हम लोग बोलते हैं बॉडी वॉल। अगर इसी को हम लोग साइंटिफिक वे में नाम दें तो इसको साइंटिफिक वे में कहा जाता है इंटेग्यूमेंट। जो ये बॉडी वॉल है या जो ये इंटेग्यूमेंट है ये बिहेव करती है एज एन Exo-skeleton और यही Exo-skeleton की फॉर्मेशन करती है। The body wall consist of three distinct layers. First cuticle, next epidermis and hypodermis and the last one is basement membrane. अब जो इंसेक्ट की जो बॉडी वॉल है वो भी अलग-अलग लेयर्स के मिलने से बनी होती है, यानी कि ये तीन लेयर्स मिलती हैं तो फिर फॉर्मेशन होती है हमारे पास इंसेक्ट की बॉडी वॉल की। अब हमने ये तो देख लिया कि आउटर मोस्ट लेयर जो है उसको हम लोग बोलते हैं बॉडी वॉल, लेकिन बॉडी वॉल के अंदर जो सबसे पहली लेयर है उसको हम लोग नाम देंगे Cuticle का। और जो लेयर सेंटर में आती है उसको हम लोग बोलते हैं Epidermis और Hypodermis, और जो लास्ट पे आती है बॉडी वॉल की फॉर्मेशन में उसको हम लोग बोलते हैं Basement मेम्ब्रेन। इसके तो नाम से भी पता चल रहा है कि Basement यानी कि सबसे नीचे वाली जो लेयर है, अपर लेयर या सबसे पहली वाली जो लेयर थी वो क्या थी, Cuticle. फिर उसके बाद सेकेंड लेयर या फिर सेंटर वाली लेयर इसको कहेंगे वो है Epidermis और Hypodermis, और जो थर्ड वाली लेयर है उसको कहते हैं हम लोग Basement. ये तीन लेयर्स मिलके हमारी बॉडी वॉल की, इंसेक्ट की बॉडी वॉल की फॉर्मेशन कर रही होते हैं। अब Cuticle को नॉन सेलुलर लेयर भी कहा जाता है। उसके अंदर होती है सेलुलर लेयर जिसको हम लोग Epidermis या Hypodermis का नाम दे रहे हैं। अब सेलुलर और नॉन सेलुलर में डिफरेंस क्या होता है कि नॉन सेलुलर ये है कि इनका जो बॉडी लिंक्ड है या बॉडी फ्लूइड है वो डायरेक्टली लिंक्ड नहीं है इंसेक्ट की बॉडी से। ऐसा सेल या ऐसा पार्ट नॉन सेलुलर तब कहना फ्लूइड है वो डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं है उसका बॉडी के साथ। और जो सेलुलर लेयर होते हैं उनमें उसमें क्या होता है कि जो बॉडी फ्लूइड है वो बॉडी के साथ कांटेक्ट होता है उसका। इसके बाद आता है Basement मेम्ब्रेन। Basement मेम्ब्रेन जो है वो सेल को की ग्रोथ के लिए Basement प्रोवाइड कर रहा होता है, यानी कि सबसे ऊपर तो होता है Basement मेम्ब्रेन। Basement मेम्ब्रेन में क्या होता है कि उनका जो बॉडी फ्लूइड होता है वो रन करता रहता है और उसमें न्यूट्रिशंस होते हैं ज़्यादातर। उसके ऊपर होता है सेलुलर और फिर उसके बाद होता है Cuticle, यानी कि Basement मेम्ब्रेन जो है उनके नीचे बॉडी फ्लूइड जो है वो रन करता रहता है जिसमें मेनली न्यूट्रिशन होती है। उसके ऊपर क्या होगा, सेलुलर लेयर यानी कि Epidermis, और उसके ऊपर होगा Cuticle यानी कि नॉन सेलुलर। अब हम लोग डिस्कस करेंगे Epidermis. Epidermis जो है उसका मेन फंक्शन क्या होता है।
Cuticle क्या है हमारे पास? नॉन सेलुलर लेयर, यानी कि जो सेलुलर लेयर है वो नॉन सेलुलर लेयर को बनाती है। सेकंड क्या होगा कि ये जो इंसेक्ट्स हैं वो अपनी स्किन को या फिर अपने बॉडी वॉल को शेड ऑफ कर देते हैं, जैसे कि स्नेक के केस में या फिर हमने बहुत से इंसेक्ट्स में देखा है कि वो अपनी स्किन को शेड ऑफ कर देते हैं। अब वो जो शेड ऑफ करते हैं अपनी ओल्ड स्किन को, तो फिर ऑब्वियसली न्यू स्किन जब वहाँ पे आएगी तो उनको फिर डिटैच जब कर, तो उसके लिए भी कौन हेल्प करता है? Epidermis. अगर इंसेक्ट की बॉडी का कोई भी सेल जो है वो डैमेज हो जाता है या कोई भी पार्ट डैमेज हो जाता है तो उनको रिपेयर करने का आ, काम भी किसका होता है? Epidermis का। कोई वोंड वगैरह है तो उसको रिपेयर करना किसका काम है? Epidermis का। तो यहाँ पे चार चीज़ें होगी कि Epidermis जो है वो क्या करता है कि सिक्रीशन करता है Cuticle की, फिर उसके बाद क्या करता है, शेड ऑफ कर देता है स्किन को, यानी कि मोल्टिंग का जो प्रोसेस होता है। इंसेक्ट जो है वो अपनी ओल्ड स्किन जो है वो शेड ऑफ कर देते हैं और न्यू स्किन जब आती है उसको बॉडी से डिटैच करने के लिए कौन हेल्प करता है? Epidermis. फिर उसके बाद अगर कोई वाउंड हो गई है या कोई इंजरी वगैरह है, सेल डैमेज हो गए, तो उसको रिपेयर करना भी किसका काम है? Epidermis का। Cuticle, it is an outermost layer of the body which is complex non cellular layer mostly secreted by Hypodermis. The cuticle consist of three layers. ये लेयर जो है वो सबसे कम्प्लेक्स लेयर होती है, नॉन सेलुलर है। उसके बाद उन्होंने कहा कि cuticle consist of three layers. अब Cuticle लेयर जो है वो बनती किस तरह है? वो इस, ये इस तरह बनती है कि जैसे Hypodermis या Epidermis है, यानी कि जो मिडल लेयर है, सेकंड वाली लेयर है, वो केमिकल रिलीज़ करती है और उसके केमिकल रिलीज़ करने के बाद हमारे पास Cuticle लेयर के सेल्स की फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाती है। अब Cuticle जो है वो फर्दर थ्री लेयर्स में डिवाइड है, यानी कि वो कौन सी लेयर्स हैं? एंडोक्यूटिकल, एक्सोक्यूटिकल और एपिक्यूटिकल। ये अभी आपको डायग्राम में दिखाते हैं, फिर आपको प्रॉपर समझ आ जाएगी। एंडोक्यूटिकल सबसे नीचे होती है, उसके ऊपर एपिक्यूटिकल, सॉरी एक्सोक्यूटिकल और फिर सबसे एंड पे यानी कि आउटर मोस्ट लेयर जो है वो कौन सी होगी? एपिक्यूटिकल। देखिए कि जो हम स्टडी कर रहे हैं उसको हम किस तरीके से लेके चल रहे हैं, यानी कि हम लोग बाहर से अंदर की तरफ जा रहे हैं। पहले हम लोगों ने डिस्कस किया आउटर लेयर को, फिर इनर लेयर को और फिर उसके बाद Basement को। इसी तरह से यहाँ पे है सबसे पहले एपिक्यूटिकल, फिर उसके बाद उसकी फर्दर लेयर्स, यानी कि हम लोग आउटर लेयर से इनर की तरफ जा रहे हैं।
अब सबसे पहले हमारे पास क्या हो गया जी, इंसेक्ट की बॉडी वॉल। बॉडी वॉल के अंदर हम लोग घुस के तो हमने वहाँ पे देखा कि वहाँ पे तो एक Cuticle है। Cuticle के अंदर क्या होता है, एपी Cuticle. यानी कि सबसे पहले हमारे पास आ गई बॉडी वॉल। बॉडी वॉल के अंदर घुस के देखा तो तब हमें मिली Cuticle. Cuticle के बाद हमारे पास हम भी क्या देखा कि Cuticle के बाद एक लेयर है Epidermis या Hypodermis उसको बोलते हैं। फिर इन दोनों के बाद हमारे पास थी वहाँ पे Basement मेम्ब्रेन। हमने देखा कि सबसे ऊपर बॉडी वॉल है, बॉडी वॉल के अंदर Cuticle है और Cuticle जो है वो किन लेयर से मिलकर बनी हुई है, उनमें सबसे पहले आता है एपीक्यूटिकल। फिर जो सेंटर में लेयर आती है उसको हम लोग बोलते हैं एक्सोक्यूटिकल, यानी कि एपीक्यूटिकल के बाद जो लेयर आती है वो होती है एक्सोक्यूटिकल। और जो थर्ड वाली लेयर है उसको हम लोग बोलते हैं एंडोक्यूटिकल। अब सबसे पहले हमारे पास आती है एपीक्यूटिकल, यानी कि सबसे बाहर वाली लेयर जो है। Epicuticle is an outermost and very thin layer. It is consist of hardened protein called cuticle. Pores canal present in the exocuticle help in the deposition of epicuticle. Epicuticle comprised of cement, wax, polyphenol, cuticular layers. और यही लेयर इन तीनों लेयर्स में से सबसे थिन होती है, यानी कि सबसे बारीक या फिर पतली होती है। और ये लेयर जो है वो बहुत हार्डन प्रोटीन से बनी होती है, जिसको हम लोग नाम देते हैं Cuticle. अब एपीक्यूटिकल में पोर्स कैनाल्स जो हैं वो प्रेजेंट होती हैं। पोर्स कैनाल क्या होती है कि इनमें छेद होते हैं, सुराख होते हैं, जिनमें से केमिकल रिलीज़ होते हैं। यानी कि वो लेयर किसी चीज़ की भी सिक्रेशन करेगी तो वो इन्हीं पोर्स की वजह से बाहर आती है। सेकेंड लेयर है हमारे पास एक्सोक्यूटिकल, जो सेकेंड नंबर वाली लेयर है, यानी कि मिड लेयर भी है, उसको डिस्कस करेंगे। It is much thicker, consisting mainly of chitin and proteins, the latter being tanned by phenolic substances to produce hard brown material called sclerotin, which give rigidity to cuticle. अब हम एक्सोक्यूटिकल के बारे में बात करेंगे। एक्सोक्यूटिकल Cuticle की मिड वाली, सेंटर वाली या फिर सेकंड वाली लेयर इसको कहते हैं। और हमने जो पहले लेयर पढ़ी थी वो बहुत ही बारीक थी, लेकिन ये वाली जो है ये थिक है, ठीक है। It is much thicker, consisting mainly of chitin and protein, the latter being tanned by phenolic substances to produce hard brown material called sclerotin, which give rigidity to cuticle. यानी कि हमने फर्स्ट जो पढ़ा था वो था एपीक्यूटिकल। एपीक्यूटिकल की निस्बत ये काफ़ी मोटी लेयर होती है। ये बनी किससे होती है? मेनली काइटिन और प्रोटीन से। ये जो लेयर होती है इस लेयर के अंदर एक फिनोलिक सब्सटेंस रिलीज़ होता है। जब ये फिनोलिक सब्सटेंस रिलीज़ होता है तो ये एक सब्सटेंस बनाता है जिसको हम लोग बोलते हैं स्क्लेरोटिन।
और जो रिजिडिटी होती है, हार्ड स्ट्रक्चर जो बन जाता है, वो भी इसी लेयर की वजह से बनता है। अब हम बात करेंगे एंडो Cuticle के बारे में। Cuticle की तीन लेयर हैं और इन तीनों में से सबसे जो मोटी वाली लेयर होगी वो कौन सी होगी? एंडो Cuticle. ये जो लेयर है ये काइटिन और आर्थ्रोपोडिन से बनी होती है। ये काइटिन और आर्थ्रोपोडिन जो है ये दो प्रोटीन्स उनके मिलने से ये लेयर बनती है। और ये जो लेयर होती है ये सॉफ्ट होती है, कलरलेस होती है और फ्लेक्सिबल होती है। मैंने आपको बताया था कि सबसे नीचे कौन सी होती है? सेलुलर लेयर। और इस सेलुलर लेयर को हम लोग बोलते हैं Epidermis. फिर उससे ऊपर अगर देखें तो फिर आएगा एंडो Cuticle जो सबसे थिकेस्ट लेयर होती है और ये लाइट कलर की होती है। फिर उसके बाद है एक्सो Cuticle. एक्सो Cuticle में आके ये थोड़ा सा डार्क और पतला हो जाता है। एक्सो Cuticle जो इससे थोड़ा सा पतला होता है और ये डार्क और रिजिड हो जाता है। और ये जो सबसे ऊपर बिल्कुल पतली सी लेयर है ये क्या है? एपीक्यूटिकल। इसमें क्या बताया गया था कि ये यहाँ पे पोर्स केनाल होती है जो कि जो केमिकल की सिक्रीशन होती है वो को उनकी मूवमेंट करवाता है और यही केमिकल जब बाहर आते हैं तो इनकी वजह से ही एपीक्यूटिकल की फॉर्मेशन। अब हम नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे फंक्शंस ऑफ Cuticle कि Cuticle के क्या फंक्शन है या Cuticle क्या रोल प्ले करता है। To give proper shape to the insect body. हमारे पास जो Cuticle होता है ना वो रिजिड होता है कि इसकी खुद की एक फ़िक्स शेप होती है। ये इंसेक्ट की बॉडी के ऊपर होगा तो तब ये खुद को एक फ़िक्स शेप में कन्वर्ट कर देता है और ये खुद को एक फ़िक्स साइज़ में रखता है, एक फ़िक्स शेप में खुद को रखता है। Cuticle जो है ना ये कम या ज़्यादा नहीं होता, इसका ना एक फ़िक्स साइज़ होता है। इंसेक्ट का खुद की एक शेप और साइज़ होता है, ये कम या ज़्यादा नहीं होता। ने इंसेक्ट की बॉडी को एक शेप और एक साइज़ दे दिया। जब इंसेक्ट की ग्रोथ होगी, जैसे जैसे इंसेक्ट जो है वो ग्रोथ करना स्टार्ट करेंगे तब ही ये लेयर जो है वो ब्रेक होगी और न्यू लेयर जो है वो फॉर्म होगी और इसकी जगह नया Cuticle आ जाता है और फिर इसी को हम लोग मोल्डिंग का नाम दे देते हैं। तो जो Cuticle है ये इंसेक्ट को शेप और साइज़ देने का फंक्शन प्ले कर रहा है। नेक्स्ट है हमारे पास to protect the internal organs of the body. Insect की जो बॉडी है उसके अंदर जितने भी ऑर्गन्स हैं, इंटरनल ऑर्गन्स हैं, उसको ये प्रोटेक्ट करता है ताकि जो इंसेक्ट के इंटरनल ऑर्गन है उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंच सके। नेक्स्ट है to check the water loss through the body surface. जो Cuticle लेयर है ये इस चीज़ का भी चेक एंड बैलेंस रखती है कि बॉडी की जो सरफेस है उसमें से वाटर कितना लॉस हो रहा है या वाटर की जो लेवल है वो क्या है।
और ये वाटर लॉस को कंट्रोल भी करती है कि ज़्यादा वाटर जो है वो लॉस ना हो। नेक्स्ट है तो इंसेक्ट की बॉडी के अंदर ये अलग अलग ऑर्गन्स की फॉर्मेशन करता है, जैसे कि टेंटोरियम और एपोडर्मिस, ये दोनों अलग अलग ऑर्गन हैं इंसेक्ट की बॉडी में। और इन ऑर्गन्स की फॉर्मेशन में या इस तरह के और भी ऑर्गन हैं जिनकी फॉर्मेशन में Cuticle जो है वो अपना फंक्शन प्ले करता है। नेक्स्ट है हमारे पास प्रोसेसेस ऑफ Cuticle. अब हम डिस्कस करेंगे कि Cuticle के प्रोसेसेस क्या हैं। Cuticle जो है वो दो तरह के प्रोसेसेस जो हैं उनको शो करता है। एक इंटरनल प्रोसेस होता है और एक है external process. There are two types of processes formed by the cuticle. दो तरह के प्रोसेसेस हैं जो Cuticle परफॉर्म करता है या Cuticle की वजह से परफॉर्म होते हैं। द एक्सटर्नल प्रोसेसेस जो बाहर वाले प्रोसेसेस को मैनेज कर रहा होता है, और दूसरा है इंटरनल प्रोसेसेस जो कि अंदर वाले प्रोसेसेस को फॉर्म कर रहा होता है। यानी कि Cuticle जो है एक तो अंदर के प्रोसेसेस जो है उनको डील करता है और दूसरा बाहर के प्रोसेसेस को भी डील करता है, और इन्हीं की बेस पे इनको नाम दिए गए हैं एक्सटर्नल और internal. The external processes. The external processes include the setae, spurs, spines, bristle and hairs which are outgrowth of the body wall. External processes क्या होते हैं कि जो हमारी सबसे अपर वाली लेयर होती है यानी कि Cuticle लेयर होती है वो बाहर की तरफ ग्रोथ करना स्टार्ट कर दे या ऊपर की तरफ ग्रोथ करना स्टार्ट कर दे, तो इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं एक्सटर्नल प्रोसेस। और जब यही प्रोसेस इनवर्ड होने लगे यानी कि अंदर की साइड में होने लगे तो हम लोग इसको नाम दे देते हैं internal process. The internal processes which are formed by the invasion of body wall called epidermis. These structures provide internal areas for muscular attachment. जब बॉडी वॉल के अंदर की तरफ ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है तो इस प्रोसेस को कहा जाता है एपोडर्मिस, और यही वो स्ट्रक्चर है जो कि मसल्स को अटैच करने के लिए स्पेस प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट है second layer of the cuticle, epidermis और Hypodermis. ये है second layer. This is a single layered epithelium of columnar cell. Many of its cells are modified into uh, glandular cells. These secrete certain digestive enzymes and new cuticle at the time of each molt or ecdysis. अब जो सेकंड नंबर वाली लेयर है उसको हम लोग नाम देते हैं Epidermis और Hypodermis. लेयर एक ही है लेकिन इनके नाम दो हैं, Epidermis और Hypodermis. अब ये जो लेयर है ये एक सिंगल लेयर है, इसमें एपिथेलियम सेल्स जो हैं सेल की एक ही सिंगल लेयर से बनी होती है।
और ये जो एपिथेलियम कोलुमनर सेल्स हैं ये अपने आप को मॉडिफाई कर लेती है और मॉडिफिकेशन के बाद ये किस में कन्वर्ट हो जाती है, ग्लैंडुलर सेल्स में। और ये ग्लैंडुलर सेल्स जो हैं इन्हीं को हम लोग दूसरा नाम देते हैं डर्मल ग्लैंड्स का। जब न्यू Cuticle की फॉर्मेशन होती है उस टाइम जितने भी केमिकल रिलीज़ होते हैं वो सब यही सेल्स करते हैं। और जो ओल्ड Cuticle होगा उसको डाइजेस्ट करने के लिए भी जिन एंजाइम की सिक्रीशन होती है वो भी इसी लेयर की वजह से होती है। तब जो एंजाइम रिलीज़ होंगे वो भी यही लेयर करती है। ओल्ड Cuticle को डाइजेस्ट करने के लिए जो एंजाइम रिलीज़ होंगे वो भी Epidermis की वजह से होंगे। अब हमारे पास एक टर्म यूज़ हो रही है मोल्ट आर एक्डाइस। ये प्रोसेस क्या होता है कि ओल्ड लेयर जो है उसको एनिमल्स जो है वो शेड ऑफ कर देते हैं और नई वाली लेयर जब आती है तो तब उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं मोल्ट आर एक्डाइसिस। ओल्ड स्किन को रिप्लेस कर देते हैं वो न्यू स्किन के साथ। और इस मोल्टिंग के प्रोसेस में या एक्डाइसिस के प्रोसेस में जो भी केमिकल रिलीज होगी वो किसकी हेल्प से होगी, Epidermis और Hypodermis की वजह से। अब ये मोल्टिंग और एक्डाइसिस के प्रोसेस की वजह से ही इंसेक्ट जो हैं वो फ्लेक्सिबल होते हैं। Some gland cells are specialized to secrete setae, spine etcetera. These are called trichogen cells. Epidermis layer के कुछ सेल जो हैं वो स्पेशल फंक्शनल, वो स्पेशल फंक्शन प्ले करने लग जाते हैं और सेटी और स्पाइंस को रिलीज़ करने लग जाते हैं और उन्हीं सेल्स को हम लोग नाम देते हैं trichogen cells. Hypodermis invaginate into the body and secrete rod-like or plate-like ridges of cuticle called apodermis. अब देखिए Cuticle जो है वो बन कैसे रहा है, उसकी फॉर्मेशन किस तरह हो रही है और उसकी फॉर्मेशन किसकी वजह से हो रही है, Epidermis लेयर की वजह से। जो Epidermis लेयर है वो केमिकल रिलीज़ कर रही है और उसकी वजह से Cuticle की फॉर्मेशन हो रही है। तो जब ये Epidermis जो है वो अंदर की तरफ ही केमिकल को रिलीज़ कर देंगे तो उनसे रॉड लाइक या फिर प्लेट लाइक स्ट्रक्चर जो है वो बनेगा। तो ये रॉड लाइक या प्लेट लाइक स्ट्रक्चर बना देते हैं Cuticle का और इनको हम नाम दे देते हैं एपोडर्मिस। अब हम बात करेंगे फंक्शंस ऑफ Epidermis। फंक्शंस क्या हैं इसके? It secrete the greater part of the cuticle. जो Cuticle की फॉर्मेशन हो रही है उसमें ये एक मेजर रोल प्ले कर रहा है। It produce moulting fluid. अब मोल्टिंग के प्रोसेस में जितना भी फ्लूइड लगेगा आ, उसका जो सारा फंक्शन है या उसकी सिक्रीशन जो है वो किसकी वजह से होती है, Epidermis की वजह से। So observe the digestive products of the old cuticle. जो ओल्ड Cuticle लेयर होती है उसको डाइजेस्ट करने के लिए भी हमें आ, कुछ एंजाइम्स की ज़रूरत होती है और उन एंजाइम की सिक्रीशन कौन कर रहा होता है, Epidermis. Repair the wound and to form the epidermal glands. Insect को कोई इंजरी होती है, कोई सेल डैमेज हो जाता है और इनको रिपेयर करने का काम या फंक्शन कौन प्ले कर रहा होता है, Epidermis.
और जो ये लेयर्स बनती हैं ये भी किसकी वजह से बनती हैं? Epidermis की वजह से। और ये जो ग्लैंड्स की फॉर्मेशन होती है ये भी किसकी वजह से होती है? Epidermis की वजह से। अब है हमारे पास Basement मेम्ब्रेन, यानी कि जो सबसे लास्ट वाली लेयर थी उसको हम लोग बोलते हैं Basement मेम्ब्रेन या फिर inner layer. It is the inner layer of the body wall in which the inner ends of the hypodermal cells are attached. This is acellular thin membrane whose origin is uncertain but may be formed from blood cells. अब ये जो इनर लेयर है ये एक Basement का काम करती है, जिसके ऊपर हमारी हाइपोडर्मल लेयर है या हाइपोडर्मल सेल्स हैं वो आके अटैच होते हैं और इस पर अटैच होके वो फिर अपना फर्दर फंक्शन प्ले कर पाती है। वो अपने सारे रोल्स जो हैं कि अपना ग्लैंड बनाने का रोल या जो भी उसके रोल्स हैं वो यहाँ पे आके परफॉर्म करना शुरू करती है। अब ये जो मेम्ब्रेन है ये थिन लेयर होती है और ए सेलुलर मेम्ब्रेन होती है और इस मेम्ब्रेन का ओरिजिन अभी तक किसी को नहीं पता कि ये कहाँ से ओरिजिनेट, लेकिन वो कुछ लोगों का कहना है कि इसका जो ओरिजिन है वो कहाँ से हुआ है, ब्लड सेल से हुआ है। अब नेक्स्ट हमारे पास है endoskeleton, यानी कि जो बॉडी के अंदर वाले स्ट्रक्चर को सपोर्ट कर रहा होता है। ये बॉडी को अंदर से सपोर्ट करता है। इसका अदर फंक्शन क्या है कि ये मसल अटैचमेंट में हेल्प करता है। जैसे ह्यूमन के केस में बोन्स के ऊपर मसल्स अटैच होते हैं, इसी तरह यहाँ पे endoskeleton के ऊपर मसल्स अटैच होते हैं। ये circular growth of body wall में भी हेल्प कर रहा होता है। अब endoskeleton भी दो तरह का होता है, एक हॉलो और दूसरा सॉलिड। अगर हॉलो Exoskeleton हुआ तो उसको हम लोग बोलेंगे एपोडीमी, और अगर सॉलिड हुआ तो इसको हम लोग बोलेंगे एपोफाइसिस। ये दो वर्ड याद रखने हैं आपने, एपोडीमी और एपोफाइसिस। अगर हॉलो हुआ तो एपोडीमी और सॉलिड हुआ तो एपोफाइसिस। नेक्स्ट है Cuticle अपेंडेजेस। ये भी दो तरह के होते हैं। मेन है हमारे पास मल्टी सेलुलर और यूनिसेलुलर। अब यूनिसेलुलर के बारे में बात करते हैं, जैसे एग्जांपल बॉडियर्स स्लाइस के केस में, स्किल्स बटरफ्लाई के केस में, ये सब जो हैं ये यूनिसेलुलर लेयर की एग्जांपल्स हैं। और दूसरा है हमारे पास मल्टी सेलुलर, इसमें क्या होता है, स्पर और स्पाइंस। स्पर जो होता है वो मूवेबल पार्ट होता है इंसेक्ट का, और स्पाइन जो होता है वो इमो। तो यहाँ पे कंप्लीट होता है हमारा आज का लेक्चर। आज के लेक्चर में हमने डिस्कस किया कि जो हमारे इंसेक्ट में endoskeleton या Exoskeleton होता है वो किस तरह से वर्क कर रही है, किस तरह से अपना रोल प्ले कर रहा है। इंसेक्ट की जो आउटर मोस्ट लेयर है उसको हम लोग बोलते हैं Exoskeleton. अब Exoskeleton ही हमारे इंसेक्ट की बॉडी वॉल होती है।
और ये जो हमारी लेयर है जिसको हम लोग बॉडी वॉल कहते हैं, ये भी अलग अलग लेयर से मिलकर बनी होती है। तो इसमें सबसे पहले आती है Cuticle, फिर उसके बाद आती है Epidermis या Hypodermis, और फिर उसके बाद आती है Basement मेम्ब्रेन। तो ये तीन लेयर थी जिनसे इंसेक्ट की बॉडी वॉल मिलके बनी होती है।